उत्राखंड की चमोली से खबर है बद्रिनाथ हाईवे पीपल कोटी में मलबा आने से बंद हुआ पहाडी पर लगातार गिर रहा है मलबा मलबा आने से काम हो रहा है बाधित दोनों और फसे हैं यात्री जेसी भी मशीनों से हटाया जा रहा है मलबा बड़ी खबार इस वक्त आपको बता रहा है चमोली से रास्ता बाधित हुआ है पीपल कोटी पर एक बार फिर से लगातार वरसात हो रही है और वरसाती मौसम में पहाड किसक रहे हैं भूसकलन हो रहा है पहाडी रास्ते बाधि हैं जेसी मशीनों से हटाया जा रहा है मलबा तस्वीरों के जरी आपको दिखाने की कोशिश यह तस्वीरे दिन की हैं शाम के वक्त की हैं मलबा आने से काम हो रहा है बाधित चमोली की तस्वीरें हैं चमोली में भूस कलन से एक बार फिर से रास्ता बंद हुआ देखिए तस्वीरों के जरी आप देख सकते हैं जैसे भी मसीन लगा कर कैसे रास्ते को खोड़ने के कोशिश होने बदरिनाथ हाईवे पीपल को करती में मलवाया कि यह राष्ठी राजमार्ग यहां पर नच के द्वारा आजकल रोट कटिंग का कारी चलना है तो यह रास्ता बंद हो गया है दो इस्पोर्ट में रास्ता बंद हुआ है हालांकि उनके द्वारा तीन-तीन मशीने लगाए गई है लेकिन जो दूसर इस्पोर्ट है काफी बड़ा है काफी डेंजर वहां पर है एकदम चटान से और लगातार पथर गिरते आ रहे हैं और यहां तक आप देख सकते हैं कि जो लोकल लोग हैं जो पीपल कोटी बाजा से अपने गाउं के और जा रहे हैं उनको लग रहा है कि आज समय से रास्ता नहीं खुलेगा